नमस्कार दोस्तों, बायोलॉजी के इस डिस्कशन में स्टडी पॉइंट SANJEET पर आपका स्वागत है। अभी तक हमने ब्लड के इस सेगमेंट में ब्लड क्या है, वह ब्लड में पाई जाने वाली विभिन्न तरीके की प्रोटीन्स व कार्पोसेल्स, रक्त कणिकाएँ और इन रक्त कणिकाओं से रिलेटेड जो भी डिजीज थी उनके बारे में चर्चा की, जैसे आरबीसी से रिलेटेड रोग व डब्ल्यूबीसी। तो आरबीसी क्या है? आरबीसी हमारी बॉडी में ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन करती है और वही डब्ल्यूबीसी हमारी बॉडी को इम्यूनिटी प्रदान करती है। तो जो डब्ल्यूबीसीज है उनसे यदि उनकी कमी होती है तब विभिन्न तरीके की बीमारियां होती हैं। तो उन्हीं में सबसे जो खतरनाक बीमारी है एचआईवी एड्स। तो इस एचआईवी की जांच की जो भी विधियां हैं, यदि कोई एचआईवी से इन्फेक्टेड हो गया है तो किन विधियों के माध्यम से उसके संक्रमित होने का पता लगाया जा सकता है, तो उन्हीं विधियों की यहाँ पर हम आज जानने का प्रयास करेंगे। सो शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। एचआईवी परीक्षण यह एक बहुत कॉम्प्लेक्स इशू है, यानी यदि कोई व्यक्ति एचआईवी से संक्रमित हो जाता है तो संक्रमण इतनी जल्दी इसकी जांच से पता नहीं चलता है। क्यों? क्योंकि इसका जो विंडो पीरियड है, विंडो पीरियड इसका बहुत धीमा होता है। विंडो पीरियड क्या है? वह अवस्था जिस दौरान यदि कोई व्यक्ति एचआईवी से संक्रमित हुआ है तो उसके संक्रमण के दौरान हमारे शरीर में, उसके शरीर में एंटीबॉडी डेवलप हो रही होती है, तो यही अवस्था विंडो पीरियड कहलाती है। तो यह अवधि बहुत धीमी होती है, यानी कि जब कोई व्यक्ति एचआईवी से संक्रमित होता है तो उस संक्रमण के दौरान शरीर में इसके एगेंस्ट में हमारा शरीर, देखो हमारा शरीर जो है दो तरीके से प्रतिरक्षा प्रदान करता है। एक होता है इंटरनल डिफेंस मैकेनिज्म सिस्टम, आंतरिक जो प्रतिरक्षा प्रदान करता है, और एक होता है बाहरी जो प्रतिरक्षा प्रदान करता है। बाहरी जैसे बाहरी जो हमारी स्किन है, तो हमारी पूरे स्किन पर ये शरीर को, शरीर के जितने अंग हैं उनको आवरण के रूप में ढके हुए हैं और इनकी कोशिकाएं स्किन की बहुत ही कंपैक्ट हैं, एकदम सटी सटी हैं, यानी कोई पदार्थ इसके अंदर नहीं जा सकता। और फिर इन्हीं सेल्स पर फास्फोरस का लेप लगा होता है जिससे कोई इन्फेक्शंस शरीर के अंदर प्रवेश नहीं कर पाता है। तो ये बाहरी डिफेंस मैकेनिज्म सिस्टम है। और जो अंदर का डिफेंस मैकेनिज्म सिस्टम है, जब कभी कभार ये फेल हो जाता है या अन्य कारणों से संक्रमण उत्पन्न हो जाता है, तब हमारा आंतरिक डिफेंस मैकेनिज्म सिस्टम काम करता है। तो उनमें जो ब्लड में पाई जाने वाली डब्ल्यू बी सीज हैं, डब्ल्यू बी सीज के हम आ, पहले वाले चैप्टर में बता चुके हैं कि डब्ल्यू बी सीज कितने टाइप्स होती हैं, उनका कार्य क्या होता है, जाकर देख लेना। तो इन डब्ल्यू बी सीज जो हैं इस रोग कारक के प्रति एंटीबॉडी डेवलप कर रही होती हैं, प्रतिरक्षा। तो यह जो प्रतिरक्षा प्रदान कर रही हैं, तो यही इस विंडो अवधि में जब एचआईवी से संक्रमण होता है तो इस अवधि में हमारा जो शरीर है, शरीर बहुत धीमी गति से एंटीबॉडी बना रही होती है। तो यही कारण है कि जो एचआईवी परीक्षण है बहुत ही जटिल है, यानी कोई व्यक्ति संक्रमित हो गया है लेकिन फिर भी संक्रमण के बाद भी उसके जब परीक्षण किया जाता है तो पता नहीं चलता है, जिससे कि वह अपने सामाजिक व्यवहार के द्वारा दूसरे व्यक्तियों को भी संक्रमित कर देता है। तो जो इसके शरीर में एचआईवी जब संक्रमित होता है व्यक्ति एचआईवी से, तो हमारे शरीर में लगभग छः से छः सप्ताह से छः महीने के बीच में, तो छः सप्ताह से छः महीने के बीच में एंटीबॉडी बननी शुरू होती है। तो बहुत लंबा टाइम होता है। तो इसीलिए जांच द्वारा इतनी जल्दी एचआईवी के संक्रमित होने का पता नहीं लग पाता है। तो इन्हीं विधियों में हम देखते हैं एलिसा। एलिसा क्या है? Enzyme linked immune sorbent assay. तो एलिसा यह एचआईवी जांच की परीक्षण की विधि में प्राथमिक विधि है, क्योंकि यदि कोई एचआईवी से संक्रमित होता है तो सबसे पहले उसकी alisa test की जाती है।
लेकिन यह जो विधि है यह स्पेसिफिक नहीं है, विशिष्ट प्राथमिक तो है बट स्पेसिफिक विधि नहीं है, विशिष्ट विधि नहीं है। क्यों? क्योंकि इसके द्वारा एचआईवी के अलावा भी अन्य संक्रमणों की खोज की जा सकती है। ओनली जो एलिसा है यह सिर्फ एचआईवी की इससे टेस्ट नहीं किया जाता है, या और जो विभिन्न तरीके की डिजीज़ हैं तो उन संक्रमणों यानी जो भी इन्फेक्शंस हैं दूसरी बीमारियों के, उन संक्रमणों की खोज भी इसके द्वारा की जा सकती है। इसलिए यह कोई एचआईवी की विशिष्ट विधि नहीं है, लेकिन प्राथमिक विधि है। इस विधि में हम शरीर में जो एचआईवी के विरोध में एंटीबॉडी बनते हैं तो उन एंटीबॉडी की खोज करते हैं। यानी जैसे हम ऊपर अभी समझाए हैं कि जैसे कोई एक रोग कारक शरीर में जब प्रवेश करता है तो हमारी शरीर की जो सेल्स हैं डब्ल्यू बी सी, डब्ल्यू बी सीज में बी लिम्फोसाइट्स एवं टी लिम्फोसाइट्स। टी लिम्फोसाइट्स कोशिका का काम क्या है कि यह जो बाहर से संक्रमण आते हैं तो उन संक्रमण को यह पहचानने का काम करता है कि ये टी लिम्फोसाइट्स अपने शरीर की सेल्स कोशिकाओं को यह पहचानती है। लेकिन जैसे अपने शरीर की कोशिकाओं से इतर कोई दूसरी कोशिकाएं शरीर पर आक्रमण करती हैं तो यह तुरंत सूचना बी लिम्फोसाइट्स को पहुंचा देती है कि भैया कोई दुश्मन शरीर पर हमारे ऊपर आक्रमण किया है। तब बी लिम्फोसाइट्स इस एंटीजन, एंटीजन क्या है, कोई हम बोलेंगे एंटीजन, तो एंटीजन से समझना कि यदि कोई विदेशक, मतलब कि हमारे शरीर की सेल्स नहीं है, कोई एक विदेशी सेल्स है, दूसरी कोशिका, तो उस जो कोशिका शरीर में प्रवेश कर रही है उसको हम एंटीजन कहते हैं। तो इस कोशिका के एंटीजन के आधार पर बी लिम्फोसाइट्स कोशिका शरीर में इससे लड़ने के लिए एक क्षमता प्रदान करती है, जिसे एंटीबॉडी या प्रतिरक्षी कहते हैं। तो यही एंटीबॉडी शरीर में जब डेवलप हो जाती है तो इस रोग कारक को मारकर खा जाती है।
जैसे रोग कारक की मान लो साइज ये है, तो इसके विरोध में एंटीबॉडी का साइज ऐसे बनेगा, यानी कि इस खांचे में इसको दबोच ले और इस वाहक को मार दे, तो इस तरीके से मार देता। तो यही जब कोई संक्रमण शरीर में प्रवेश करता है तो शरीर में एंटीबॉडी जनरेट हो जाती हैं, डेवलप हो जाती हैं, और फिर इन्हीं हम एंटीबॉडीज़ की इस alisa test में खोज करते हैं कि शरीर में एंटीबॉडी डेवलप हुई ही नहीं हुई। अब जब शरीर में एंटीबॉडी प्रतिरक्षा डेवलप हो गई है तो इस प्रतिरक्षा को एचआईवी के एंटीजन से हम मैच करा लेते हैं और इस तरीके से हम एचआईवी के संक्रमण होने का पता लगा लेते हैं। तो यह जो विधि है बहुत ही सेंसिटिव है, यानी संवेदनशील है, इसलिए सामान्यतः इसका दो बार हम परीक्षण करते हैं। तो यह एलिसा टेस्टिंग हुई एचआईवी की, enzyme linked immune sorbent assay. शरीर में जो एचआईवी के विरोध में एंटीबॉडी डेवलप होते हैं उसकी हम खोज करते हैं, फिर इन्हीं एचआईवी के एंटीजन से हम मैच करा लेते हैं, फिर यदि मैच कर जाता है तो समझ लो वह एचआईवी से संक्रमित है। नेक्स्ट है वेस्टर्न ब्लॉटिंग। वेस्टर्न ब्लॉटिंग यह भी एचआईवी परीक्षण की एक स्पेसिफिक अथवा विशिष्ट विधि तो नहीं है, लेकिन यह कन्फर्मेटली है। कन्फर्मेटली मतलब कि इससे निश्चय किया जा सकता है, निश्चयात्मक यह विधि है। तो वेस्टर्न ब्लॉटिंग टेस्टिंग एचआईवी परीक्षण का गोल्ड स्टैंडर्ड है, यानी स्वर्ण मानक इसे कहते हैं। इससे इस वेस्टर्न ब्लॉटिंग विधि से हम, ये बॉडी है तो बॉडी में जब कोई एचआईवी वायरस प्रवेश करता है तो ये हम बताए हैं अभी ऊपर कि जो हमारे शरीर की कोशिकाओं से इतर जो रोगवाहक कारक जिससे रोग उत्पन्न होता है जब शरीर में प्रवेश करता है तो इसी को एंटीजन कहते हैं। तो इस परीक्षण में हम क्या करते हैं कि हम एचआईवी के एंटीजन की खोज करते हैं, यानी शरीर में जो ये बाहरी एचआईवी प्रवेश किया है तो इसकी कोशिकाएं मौजूद हैं या नहीं हैं। तो यदि मौजूद होती हैं तो कह देते हैं वह एचआईवी पॉजिटिव है, नहीं है तो वह एचआईवी निगेटिव है।
नेक्स्ट है p24antigen test, यानी यह जो विधि है तो इस परीक्षण से p24antigen test से हम शरीर में जो p24 antigen होता है तो p24 antigen का पता लगाते हैं। यदि मौजूद है यह एंटीजन तो व्यक्ति एचआईवी से पॉजिटिव है। तो यह p24antigen test परीक्षण की स्पेसिफिक एवं जो कंफर्मेटली निश्चयात्मक निश्चयात्मक विधि है। P24 HIV परीक्षण की विशिष्ट विशिष्ट क्यों है? क्योंकि P24 जो टेस्ट है यह सिर्फ एचआईवी के लिए ही किया जाता है, इसलिए यह विशिष्ट है और यह निश्चयात्मक है। इससे सर्टेन पता लगा ही लिया जाता है कि एचआईवी है या नहीं, इसलिए यह निश्चयात्मक विधि है। इसके लिए हम शरीर में T24 antigen का टेस्ट कर लेते हैं, इसके आधार पर पॉजिटिव निगेटिव दे देते हैं। अगला है pcr test. PCR polymerised chain reactions. तो जो pcr test है यह एक निश्चयात्मक विधि है, कंफर्मेटरी विधि है। किसी सैंपल में हम इस विधि में आरएनए या डीएनए की जो मात्रा होती है, मात्रा के बढ़ाने के लिए इसको प्रयोग में लाई जाती है। एचआईवी संक्रमित व्यक्ति के शरीर में वायरस के आरएनए या डीएनए, तो इस आरएनए या डीएनए की शीघ्रता पूर्वक खोज के लिए हम पीसीआर का टेस्ट करते हैं। यानी वायरस क्या होते हैं? वायरस जो हैं सूक्ष्मजीव होते हैं, इनके शरीर सॉरी इनके अंदर आरएनए या डीएनए की एक प्रति होती है। आरएनए या डीएनए अनुवांशिक पदार्थ हैं, इसमें सारी अनुवांशिक सूचनाएं निहित होती हैं। तो वायरस में आरएनए या डीएनए मौजूद होता है, इसकी खोल लिपोप्रोटीन की बनी होती है। तो इसी आरएनए या डीएनए की मात्रा का हम पता लगाते हैं।
यानी जब ये एचआईवी वायरस है, जब ये किसी बॉडी पर अटैक करता है, संक्रमण करता है, संक्रमित करता है, तो ऐसे में इस वायरस के शरीर, जब शरीर में या इंटर करेगा तो इसका डीएनए या आरएनए जो भी अनुवांशिक मटेरियल है हास्ट सेल्स में मौजूद हो जाएगा। तो जब आरएनए या डीएनए को निकाला जाएगा, फिर इस वायरस के आरएनए या डीएनए से मैच कराया जाएगा। जब मैच हो जाएगा तो समझ लो वह व्यक्ति एचआईवी पॉजिटिव है। तो इस आधार पर यह pcr test किया जाता है। इस विधि का प्रयोग करते हुए हम संक्रमण से पंद्रह से सॉरी बारह से पंद्रह दिन के भीतर भीतर संक्रमण का पता लगा लेते हैं। कुछ विशिष्ट स्थितियों में इसका प्रयोग किया जाता है। यह एचआईवी परीक्षण की स्पेसिफिक विधि तो नहीं है, यानी pcr test सिर्फ एचआईवी के लिए ही नहीं होता है और दूसरे जो संक्रमण है उनके लिए भी इसका टेस्ट होता है। लेकिन यह निश्चयात्मक विधि है, कन्फर्मेटरी विधि है, यानी निश्चय ही इससे टेस्ट किया जा सकता है। नेक्स्ट है oral swab. Oral swab HIV virus mucus जो मेम्ब्रेन्स होती है, तो म्यूकस मेम्ब्रेन्स की जो श्लेष्मिक झिल्ली होती है, यानी जो ये माउथ हुआ, माउथ के ऊपर और अंदर साइड जो भी पतली पतली एकदम महीन झिल्ली होती है, तो उसी को कहते हैं म्यूकस मेम्ब्रेन, यानी कि हिंदी हिंदी में श्लेष्मिक झिल्ली। तो बहुत ही पतली झिल्ली होती है। तो इसी में जो एचआईवी वायरस है, इस वायरस में मौजूद होता है। तो इसी म्यूकस मेम्ब्रेन का प्रयोग करते हुए हम जो एचआईवी वायरस है, तो एचआईवी वायरस की पहचान कर लेते हैं। यानी म्यूकस मेम्ब्रेन में श्लेष्मिक झिल्लियों में एचआईवी वायरस पाया जाता है और ये श्लेष्मिक झिल्लियाँ मुखीय गुहा में भी उपस्थित होती हैं। जैसे ये है मुख्य गुहा, और जो तो ओरल स्वैब का प्रयोग करते हुए मुखीय गुहा से लार एवं श्लेष्मिक झिल्लियों के टुकड़ों को प्राप्त किया जाता है और इन्हीं से वायरस की पहचान कर ली जाती है। यानी जो मुंह के अंदर पतली पतली झिल्ली होती है, उंगली से करो क्रोच लगाओ तो एकदम पतली सी झिल्ली गाल के साइड से आ जाती है या जो ऊपर होती है, तो इसमें ये एचआईवी वायरस उपस्थित हो जा होता है। तो इसी इसी के इसी से हम वायरस को लेकर के फिर एचआईवी वायरस जो अलग साइड है उससे मैच कराते हैं, मैच कर जाता है तो व्यक्ति क्या है, एचआईवी पॉजिटिव है। लेकिन एक टेक्निक और भी है, R I A radio immune assay, A double S A U S U. तो इस रेडियो इम्यून एसएयू टेक्निक का प्रयोग करते हुए एचआईवी की भी पहचान कर ली जाती है। जैसे यह जो विधि है आर आई ए या एलिसा जैसी ही विधि है। इस विधि में जो ब्लड में एंटीबॉडी बनता है तो एंटीबॉडी की खोज की जाती है, बट जो रेडियोधर्मी समस्थानिक हैं उनका प्रयोग करते हुए, यानी आर आई आर आई ए जो टेक्निक है यह परीक्षण एलिसा जैसा ही है, लेकिन अंतर यही है कि इसमें भी एंटीबॉडी की खोज की जाती है, लेकिन जो रेडियो धम, रेडियो समस्थानिक यानी रेडियोधर्मी समस्थानिक हैं उनका प्रयोग करते हुए। तो आज का डिस्कशन यहीं तक। अब नेक्स्ट टॉपिक में हम जो डब्ल्यू बी सी से रिलेटेड डिजीज़ हैं, यानी कुछ डिजीज़ बची हुई हैं वे और प्लेटलेट्स क्या होती हैं, इनके बारे में next day. So thank you, thank you very much.